नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जीत की त्यारी में दोस्तो अगर आप भी नगर निगम में नोकरी करना चाते हों तो ये बहुत सुनहरा मुका आया है आपके लिए क्योंकि यहाँ पे डारेक्ट भरती आई है नगर निगम द्वारा और दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो भी नई गोडर्मेंट जोब आई आपको उसका पहला नोटिफिकेशन हमारे यी चैनल से मिले दोस्तो दोस्तो तो आज की जो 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 जोब है वो है नगर निगम में दोस्तो जो आपकी जोब लोकेशन होगी वो सबसे पहले बता देता हूँ आपकी जो जोब लोकेशन होगी वो होगी दोस्तो कोलकता में आप भर कहीं से भी सकते हैं आप भले हर्याना के हो डैली के हो यूपी के चाहिए मदरास के हो कहीं के भी हो आप भर सकते हैं इस फॉम को पर जो आपकी जोब लोकेशन होगी दोस्तो वो रहेगी आपकी कॉल कतागी दोस्तो और अब दूसरी बात आती है कि किस चीज की जोब है दोस्तो एक क्लेरिकल जोब है दोस्तो एक क्लर्क की जोब रहेगी और एक junior अच्छाइब दोस्तों तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यह कब से कब तक भरी जाएगी दोस्तों तो यहाँ पर लिख रखा है 1408-2018-2029-2018 मतलब 14 अगस्ट-2018 से लेके 12 सितंबर-2018-2018 तक भरी जाएगी दोस्तों यह अब नेमों पोस्ट देख रखे हैं आपके क्लियर निमेंशन है जूनियर असिस्टेंट यहाँ पर लिख रखा है यह क्लेरिकल जो पर आपको सारा क्लर का जो काम होगा वह करना पड़ेगा अब टोटल वैकेंसी कितनी यहाँ पर तो आप देख सकते हैं 200 तो है टोटल वैकेंसी यहाँ पर दोस्तों अब यू आर के लि टोटल आती है और थ्री जो पोस्ट हैं वो हमारे जैसे जो जो फिजिकली चैलेंज या फिजिकली हैंडिकैप होते हैं उनके लिए भी यहाँ पर रखी गई है दोस्तों अब बात करते हैं आपको इसकी तनख़ा कितनी मिलेगी दोस्तों इस जोब में तो जो की मेन बात हो हो चाहे वो Iss가지고 हो चाहे वो किसी officer की हो तो ऊसमेल इसक्झनी पी लिखी रहती है वह आपको जो मिलने के बाद में आपको तना इतन की थैसर दोस्तोम तो जैसे आप 4-5 बहने की आपके ट्रेहनी होती हैं और उसके बाद जो आफ को जो सेलरी मिने साट होगी वो है 25,200 दोस्तों और इसे 25,200 नहीं रहे क्योंकि काफी सारे incentives विलेंगे आपको यहां पर लिख रखा है जो plus grade रहेगा और 26 को रहेगा तो आपको 35,000 के लगवग यहां पर आपकी salary होगी परमन दोस्तों अब हम बात कर सकते हैं कि qualification क्या चाहिए आपको इसके लिए तो यहां पर देखिए आप साफ साफ लिख रखा है higher secondary examination from west bengal counseling of higher secondary और equivalent मतलब क्या होए इसका कि आप से बारवी पास होने चाहिए दोस्तों केवल और केवल आप बारवी पास होने चाहिए भले ही वाफ west bengal से हो या किसी भी बोर्ड से भले हो cbsc हो या किसी भी state का हो जैसे यूपी बोर्ड आ जाता है राजिस्तान बोर्ड आ जाता है किसी भी वोर्ड से हो सकते हैं आप पर बार भी पास होने चाहिए और अगर आप मानों आपके पास कोई और भी डिगरी है candidate having higher qualification में वो अप्लाइ लिख रखें आप अगर आपके पास कोई और भी डिगरी है जैसे आप bachelor's है या post graduate है तो आप इस तब भी और भी इसे भर सकते हैं अब बात कर सकते है age कितने साल तक बहर सकते हैं जो minimum age है वो तो है 18 साल और जो maximum age है दोस्तों वो रहे कि 40 साल तो age में आपकोई problem नहीं आप सब भर सकते हैं काफी लोग भर सकते हैं से 40 साल तक एज वाले से भर सकते हैं 18 से लेके 40 साल तक दोस्तों आगे की आगे बात करते हैं इसमें फीस कितनी लगेगी दोस्तों देख सकते हैं आपे फीस लिख रख रखी है 150 रुपीज for candidates of UR and OBC plus 50 रुपीज processing charge and 20 रुपीज bank जो लेता है वो तो इतने आपकी जो होगी टोटल फीस लगेगी दोस्तों और अब जो हम बात करेंगी दोस्तों वहन आपको पहले ही बता देती इसकी last date क्या रहेगी वह last date यहां पर देख सकते हैं लिख रख रख रहा नो दो हजार अठरा मतलब 12 सितंबर तक आपके फो पॉम भरी है और अगर आपको कुछ भी डाउट है तो कमेंट बोक्स में लिख देना मैं आपका उसका जवाब जल्दी से जल्दी दूँगा थैंक्यू दोस्तों